नमस्कार दोस्तों, welcome to model primary school Rajgarh. दोस्तों, आज एक नए सिद्धांत के बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं और वो सिद्धांत बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो सी टेट टेट शिक्षा से संबंधित कोई भी एग्ज़ाम हो उसके व्यू पॉइंट से बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, ये जो तस्वीर देख रहे हैं वो लेव वाइगोत्सकी साहब की है और इन्होंने एक बहुविख्यात सोशल इंटरेक्शन थ्योरी को ईजाद किया था, जिसने कि साइकोलॉजी, एजुकेशनल साइकोलॉजी के क्षेत्र में एक प्रकार से क्रांति मचा दिया। और आते हैं उसी सिद्धांत के बारे में दोस्तों। तो who is Vygotsky, पहले सिद्धांत पे चलने से पहले जानते हैं इनके बारे में वाइगोत्सकी कौन हैं। Lev Vygotsky was born in Russia in 1896। Lev Vygotsky Russia में पैदा हुए थे 1896 में। He died at the young age of 37 from tuberculosis. बहुत ही अल्प आयु में इनकी डेथ हो गई, 37 साल की अल्प आयु में ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी से इनकी मौत हो गई। Due to his early death most of his theories were left undeveloped. चूँकि, अ, बहुत ही कम आयु में मर गए, निधन हो गया इनका, इसलिए इनके बहुत सी सिद्धांत जो है विकसित नहीं हो पाए थे, वो सब इनिशियल स्टेज में थे। Although some of his writing being translated from Russian, यद्यपि उनकी कुछ, अ, लेख जो है वो रशियन से जो है अदर लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट हो गए थे। His work in the last 10 years of his life has become the foundation of much research and theory in cognitive development. उन्होंने जो ज़िंदगी में जो 10 वर्ष अगध प्रयास से काम किए थे, उसने जो है, उसने जो है कॉग्निटिव डेवलपमेंट की फील्ड में एक प्रकार से क्रांतिकारी परिवर्तन ला दिए। एजुकेशनल साइकोलॉजी में जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट का फील्ड है उसमें बहुत ही रिवोल्यूशनरी चेंज लेव वाइगोत्सकी साहब लाए हैं। आगे आते हैं basic principles underlying the Vygotskian framework. जो वाइगोत्सकी का जो सिद्धांत है उसका जो, अ, आधारभूत जो ढांचा है वो किस पे काम करता है। इनका ये कहना है जो आधारभूत ढांचा है वो ये कहता है कि children construct, construct their knowledge, बच्चे जो है अपने ज्ञान का सृजन करते हैं, बच्चे अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं। Development can not be separated from its social context. बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कोई भी संज्ञानात्मक विकास है, कोई भी मानसिक विकास है, उसको आप समाज से परे नहीं कर सकते हैं, यानी कि social fabric is necessary for the cognitive development of the personality. कहने का मतलब ये है कि समाज, समाज बहुत ही दोस्तों आवश्यक है। समाज का व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास में एक अहम भूमिका है। तो लर्निंग कैन लीड डेवलपमेंट, और जो बच्चा सीखता है वो, वो लर्निंग जो होती है, जो अधिगम होता है, वो विकास की ओर व्यक्ति को उन्मुख करता है, प्रवृत्त करता है। Language plays a central role in mental development. इसके बाद वाइगोत्सकी ने लैंग्वेज पे बहुत फोकस किया है। सोसाइटी एंड लैंग्वेज, दो चीज़ों पे दोस्तों बहुत ही वाइगोत्सकी साहब फोकस करते हैं। उनका कहना है कि भाषा जो है वो केंद्रीय रोल प्ले करता है, केंद्रीय भूमिका प्ले करता है। मानसिक विकास में भाषा जो है एक केंद्रीय भूमिका प्ले करता है। इनका यही है जो आधारभूत ढांचा है जिस पे वाइगोस्कियन थ्योरी काम करती है। आगे चलते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे थोड़ा आपको छोटा दिख रहा होगा, बट मैं आपको क्लियर करता हूँ कि Vygotsky theory was not a stage theory. जैसे कि पियाजे साहब कहते थे कि डेवलपमेंट कॉग्निटिव जो होता है एक स्टेज वाइज होता है, छोटा बच्चा रहता है, उसके बाद बच्चा बड़ा रहता है, जैसे जैसे स्टेजेस इनिशियल से लेके आप थोड़े कॉम्प्लेक्स स्टेजेस में आप आगे बढ़ेंगे वैसे डेवलपमेंट होता है। वाइगोत्स्की ने कहा ऐसा नहीं है। इंटेलेक्चुअल, इन्होंने कहा जीरो से तीन साल की जो उम्र होती है उसमें जो सोशल फंक्शनिंग होती है उसमें बच्चा के अंदर क्या रहता है कि एट the at इस टाइम क्या रहता है, थॉट is pre linguistic, भाषा विकसित हुई नहीं रहती है, तो थॉट जो होता है वो जो विचार होते हैं वो प्री लिंग्विस्टिक होते हैं। अब आते हैं ईगोसेंट्रिक स्पीच। इसमें क्या रहता है कि बच्चा तीन से सात साल की उम्र होती है दोस्तों, ये तीन से सात साल की जो उम्र है वो प्राइमरी पाठशालाओं में हमारे यहाँ जो एज है वो आंगनबाड़ी की या प्ले ग्रुप का एज होता है। तीन से सात साल का जो एज होता है, चूँकि छः साल से क्लास वन में एडमिशन होता है, और तीन से छः साल की जो एज होती है वो प्री प्राइमरी की एज होती है, और छः से लेकर फोर्टीन ईयर्स की जो एज होती है वो एलिमेंट्री स्कूल गोइंग एज होती है दोस्तों। तो तीन से सात साल का जो ये एज की बात करते हैं लेव वाइगोत्स्की साहब, ये कहते हैं ईगोसेंट्रिक स्पीच इसमें होती है। बच्चा यानी language is use to control the behaviour but often spoken aloud. बच्चा जो है तेजी से बोलता है और इसमें भाषा जो होती है वो आदमी के यानी बच्चे के व्यवहार को नियंत्रित करती है, और सात साल के बाद जो है इनर स्पीच डेवलप हो जाती है। अब इनर स्पीच का मतलब आप समझ लीजिए सेल्फ टॉक। बच्चा जो के अंदर एक विचार यानी संप्रत्यय विकसित हो जाता है। बच्चा जो है कोई भी चीज़ सोचता है तो चिंतन कर सकता है, यानी जो भाषा होती है वो उसके विचारों को प्रभावित करती है, और विचार चिंतन जब स्टार्ट हो जाते हैं तो सेल्फ टॉक की ये एज है और ये थ्रू आउट लाइफ चलती रहती है। अब लैंग्वेज का काम क्या है? लैंग्वेज यहाँ केवल संचार का साधन नहीं है दोस्तों। देखिए, भाषा का मतलब होता है अपनी बात को, एक व्यक्ति की बात को दूसरे व्यक्ति तक पहुँचाना। भाषा संचार का एक साधन है। हमने कोई बात कहा, मैं यहाँ बोल रहा हूँ, आप सुन रहे हैं और आप इसे समझ रहे हैं, तो मेरी बातें आप तक पहुँच रही हैं, संचार का साधन है। लेकिन अगर ये आपके विचारों को प्रभावित कर ले जाएं, यानी आपका, आप इनर लेवल पे थिंकिंग करने ले, लग जाएं, तो language is creating the changes in the thought and thought also works on the language. ये चीज़ें यही वाइगोत्स्की साहब कहते हैं कि ये सात साल के बाद से ये, ये जो है सेवन प्लस एज के बाद से ये स्टार्ट हो जाता है। जीरो से तीन बच्चा सोसाइटी के फंक्शन में रहता है, लेकिन प्री लिंग्विस्टिक एज है। तीन से सात साल में वो बाकायदा बोलने लगता है, लेकिन वो बोलना केवल उसके बिहेवियर को कंट्रोल करने के लिए होता है। और सात साल के बाद दोस्तों जो है थ्रू आउट लाइफ उसमें सेल्फ टॉक यानी चिंतन वाली बात आ जाती है। आगे चलते हैं दोस्तों। Educational implications of Vygotsky theory, इनके जो शैक्षिक क्या निहितार्थ हैं, ये कहते हैं एजुकेशन डेवलप चिल्ड्रंस पर्सनैलिटीज। शिक्षा जो है बच्चों के, स्टूडेंट्स के व्यक्तित्व का क्या करती है, विकास करती है। The development of personality is linked with the development of creative potential. जो व्यक्तित्व का जो विकास है, जो व्यक्तित्व का विकास है वो लिंक्ड है, वो किससे जुड़ा हुआ है, वो क्रिएटिव सृजनात्मक जो संभावना व्यक्ति में है उससे व्यक्तित्व का विकास जुड़ा हुआ है। यानी जो क्रिएटिव या रचनात्मक संभाव्यता या जो पोटेंशियल, जो क्षमता, जो गुण व्यक्ति में है, उससे जो है व्यक्तित्व जुड़ा हुआ है। Must be participants in the teaching learning process. Students must be, अब जो भी बच्चा है वो एक सहगा, सहभागी हो। किसमें सहभागी हो? सीखने में। अब इसमें एस एस है, स्टूडेंट्स एंड टीचर्स दोनों, वो क्या हो? वो सहभागी हों, पार्टिसिपेंट्स हों। किसमें पार्टिसिपेंट्स हों? शिक्षण में और सीखने में। टीचर बताएगा, बच्चा सीखेगा, कुछ टी-, कुछ बच्चा बताएगा, टीचर सीखेगा। ये रेसिप्रोकल प्रोसेस है दोस्तों। Teacher, teacher should be guides of students activities. बच्चा जो भी गतिविधियां कर रहा है, जो भी क्रियाएं कर रहा हो, शिक्षक उसका मार्गदर्शक हो, वो गाइड्स हो, वो फ्रेंड हो, वो गाइड्स हो, वो उसका मार्गदर्शक हो, नियंत्रक ना हो, मार्गदर्शक हो। The most effective teaching method take into consideration individual differences. जो सबसे प्रभावशाली शिक्षण का जो मेथड है, जो विधि है, वो हमेशा इस बात का ध्यान रखती है कि वैयक्तिक विभिन्नता है, वैयक्तिक विभिन्नता को लेकर चलती है। सभी इस बच्चे एक समान नहीं हैं। आगे चलते हैं। अब यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, चूंकि हमारे लेव वाइगोत्स्की साहब लैंग्वेज पे बहुत बात करते हैं, तो language is a social concept.
भाषा जो है कोई अनन्य संप्रत्यय नहीं है, एक सामाजिक प्रत्यय है। समाज में ही भाषा विकसित होती है। अगर कोई बच्चा है, ऐसे तमाम मनोवैज्ञानिक अध्ययन हुए हैं जिनको कुछ बच्चे जंगल में भालू उठा ले गए या कोई जंगली जानवर उठा ले गए, उनके अंदर कोई भी भाषा का विकास नहीं हो पाया। तो लैंग्वेज का जो है वो एक सोशल कॉन्सेप्ट है, वो सोशल सोसाइटी में ही विकसित होती है। Is developed through social interactions. और वो कैसे विकसित होती है? जब सामाजिक अंतःक्रिया होती है। अब according to Lev Vygotsky, Lev Vygotsky साहब कहते हैं ट्वेंटीथ सेंचुरी सोवियत साइकोलॉजिस्ट, उन बीसवीं शताब्दी के सोवियत के मनोवैज्ञानिक हैं कि language acquisition involves not only a child's exposure to words but also an interdependent process of growth between thought and language. अब यहाँ पे देखिए, हम इसको बहुत ही सरल भाषा में आपको बता देते हैं कि लैंग्वेज का जो भाषा का अर्जन है वो ऐसा नहीं है कि बच्चों को कुछ शब्द आप बता दीजिए, कुछ शब्दों से उसको एक्सपोज करा दीजिए, शब्दों के संपर्क में ला जा, ला दीजिए तो भाषा वो सीख जाएगा। ऐसा नहीं, वो इंटरडिपेंडेंट है। इंटरडिपेंडेंट का मतलब ये होता है कि जो भाषा है वो उसके विचारों तक जा रही है और विचार भाषा विचार को प्रभावित कर रही है, विचार भाषा को प्रभावित कर रहे हैं। ये एक इंटरडिपेंडेंट प्रोसेस, दोनों एक दूसरे पर निर्भर हैं। Vygotsky influential theory of the zone of proximal development asserts, इन्होंने एक दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी दिया था, आगे हम बात करेंगे अभी जेपीडी की। जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट कहता है the teacher should consider a child's prospective learning power before trying to expand the child's grasp of. इससे पहले कि आप किसी भी बच्चे को कोई भाषा सिखाने के लिए प्रयास करें, उसके एक अ, सीखने के एक दायरे को पहले आप डिसाइड कर लीजिए कि ये क्या इसका प्रोस्पेक्टिव लर्निंग है, इसके अंदर क्या कैपेसिटीज़ हैं, एक आप उसका आकलन कर लें तो उसको जो है trying to expand the child's grasp of knowledge, तब उसको आप बच्चे को भाषा की पकड़ की ओर उन्मुख करिए। चलते हैं दोस्तों, आगे आते हैं। अब यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों कॉन्सेप्ट है, इसे बताना इसमें ज़रूरी है, मैं समझ रहा हूँ। ये सोशल इंटरेक्शन थ्योरी में कंस्ट्रक्टिविज्म, इसको रचनावाद बोलते हैं। Learners communicate with each other and share their understandings, feelings, knowledge and experience to come up with knowledge, new knowledge. जो भी सीखने वाले बच्चे हैं वे जो भी जैसे समूह में कक्षा है, इसका एक उदाहरण मैं छोटा सा आपको दूंगा कि कक्षागत माहौल में जहाँ पे कई बच्चे, कई पृष्ठभूमि के बच्चे रहते हैं, किसी प्रोजेक्ट पे आप मान लीजिए वर्क दे देते हैं तो उसमें बच्चे एक दूसरे से संवाद करते हैं, एक दूसरे से बातें करते हैं, एक दूसरे से शेयर्ड अंडरस्टैंडिंग होती है, उनकी फीलिंग मिलती है, तब एक नए ज्ञान पे वो आ जाते हैं। वही कंस्ट्रक्टिविज्म है। The teachers become the facilitator, teacher केवल एक सुगम करता है, वो गतिविधियों को केवल देखता रहता है। And the learners are encouraged to interact, और बच्चों को एक प्रोत्साहित किया जाता है कि भाई आप जो है अंतःक्रिया करिए, अपने विचारों का आदान प्रदान करिए, अनुभवों का आदान प्रदान करिए, और construct meaning and knowledge that is based on their needs, और अपनी आवश्यकताओं के अनुसार ज्ञान का सृजन करिए। वहाँ पे teachers inter still with the teachers intervention, teacher वहाँ पे एक फैसिलिटेटर की भूमिका में रहता है, टीचर इंटरवेन नहीं करता है। आगे चलते हैं। अब यहाँ कंस्ट्रक्टिविज्म क्या है? कंस्ट्रक्टिविज्म जब बात आएगी, अभी बीपीएससी के डाइट लेक्चरर में एक क्वेश्चन आया था, who is the founder of constructivism. तो दोस्तों इसमें दो तरीके का कंस्ट्रक्टिविज्म है, कॉग्निटिव कंस्ट्रक्टिविज्म, इसके जो फाउंडर हैं वो जीन पियाजे साहब हैं, और सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म के लेव वाइगोत्सकी हैं। लेकिन अगर फाउंडर ऑफ the constructivism आ जाएगा तो आप जीन पियाजे ही करेंगे, पहला नाम उन्हीं का आता है। अब वेल नोन नेम्स पियाजे, डीवी वाइगोत्सकी इसमें दिया गया है। Common terms inquiry based learning by doing, hands on collaborative learning. अब यहाँ पे देखिए क्या दिया गया, knowledge is constructed from experience. जो भी ज्ञान का जो कंस्ट्रक्शन होता है, ज्ञान का जो निर्माण होता है वो अनुभव से होता है। Learning is personal interpretation and and an active process. सीखना जो होता है वो व्यक्ति की आत्मिक व्याख्या है और वो सक्रिय सहभागिता से ही होती है। Learning should be situated in realistic settings. अधिगम तभी संभव होता है जब यथार्थवादी दशाएं मौजूद हों। Testing should be integrated in task, not separate event. जो भी परीक्षण किए जाएं वो इंटीग्रेटेड, एकीकृत हो, ना कि अलग करके। यानी अगर किसी भी टास्क पे कोई वर्क हुआ है तो उसमें अलग से कोई टेस्टिंग या मूल्यांकन नहीं होना चाहिए, वो एक इंटीग्रेटेड टास्क है। प्रोसेस is Paramount. इसमें क्या होता है, कंस्ट्रक्टिविज्म में प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। प्रोसेस, प्रोडक्ट इंपॉर्टेंट नहीं होता, रिजल्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, प्रोसेस बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहल बहुत ज़रूरी है इसमें, कंस्ट्रक्टिविज्म में इनिशिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है। There is not one individual unique reality but shared real. यहाँ ऐसा कुछ नहीं है कि आप यूनिक हैं, आप बहुत ही अनन्य हैं और आप बड़े अद्वितीय हैं। यहाँ पे शेयर्ड आइडेंटिटी रहती है, उनका ये मानना है कि ये शेयर्ड रियलिटी रहती, without which intellectual anarchy would prevail. सभी मिल के कोई काम करेंगे तो बौद्धिक अराजकता वाली बात नहीं होगी, कि हमारे अंदर हम वाली भावना नहीं रहेगी, शेयर्ड रियलिटी रहती है। आगे चलते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है पूरे लेव वाइगोत्सकी थ्योरी में। मैं आपको बता दूं दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पहली तो आप चीज़ जान लीजिए कि लेव वाइगोत्सकी साहब नंबर एक जो ध्यान देते हैं वो सोसाइटी पे ध्यान देते हैं कि कोई भी डेवलपमेंट कॉग्निटिव होगा विदाउट सोशल इंटरेक्शन, बिना सामाजिक अंतःक्रिया के कोई संज्ञानात्मक विकास हो ही नहीं सकता है। और दूसरा उन्होंने लैंग्वेज पे फोकस किया था। उन्होंने ये कहा था कि भाषा जो है वो एक संज्ञानात्मक विकास में बहुत ही अहम रोल प्ले करती है। और भाषा में भी मैंने आपको बताया था कि भाषा में भी तीन स्टेज है, जीरो से तीन साल का मैंने बताया प्री लिंग्विस्टिक, अभी बोल तो नहीं पा रहा है बच्चा, हाँ प्री लिंग्विस्टिक है। तीन से सात साल की एज में वो बोलने लगा है, अपने बिहेवियर को कंट्रोल कर रहा है। सात प्लस की स्थिति में उसके अंदर चिंतन का भी विकास हो जाता है, ये मैंने आपको बताया। तो पहली चीज़ तो सोशल इंटरेक्शन लेव वाइगोत्सकी की, की थ्योरी में बहुत इंपॉर्टेंट है, दूसरा लैंग्वेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और तीसरा जो ये बातें करते हैं वो ये बातें करते हैं JPD, zone of proximal development और स्कैफोल्डिंग। अब दो चीज़ें हैं, आपको बड़ी टेक्निकल लग रही हैं, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट क्या है। बच्चा ऐसा नहीं है कि एकदम क्लीन स्लेट है, कुछ भी नहीं जानता है, कुछ चीज़ें जानता है बच्चा। व्हाट आई कैन डू, ये जो येलो कलर में आपको हल्का सा दिख रहा है ग्रीन में, ये व्हाट आई कैन डू यानी बच्चा जो कर सकता है, और what I can do with the help, और जो बच्चा देखिए पर्पल कलर में बच्चा टीचर के हेल्प से या किसी के हेल्प से कुछ कर ले जाए, वो जो है पर्पल कलर में दिखाया गया जो वो कर सकता है। और वो करता क्या है, जो वो कर सकता है और जो वो किसी के हेल्प से कर सकता है, हम्म, उसके बीच में ये जो अंतर है वही है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। तो ये और वो जो अब किसी के हेल्प से जो चीज़ें हेल्प से होती हैं उसी को स्कैफोल्डिंग बोलते हैं। यानी अगर टीचर हेल्प कर रहा है तो दैट इज़ स्कैफोल्डिंग। बच्चा ए जानता है, आपने उसे एनिमल लिखना बता दिया, तो ए जानता है एनिमल लिखना दिखा बता दिया, आपने ए जानता है एस लिखना बता दिया, तो ये चीज़ें जो वो कर सकता है, ए बी सी डी लिखना जानता है और आप वर्ड बता रहे हैं, तो दैट इज़ स्कैफोल्डिंग। और कुछ चीज़ें वो बिल्कुल ही नहीं कर सकता है, वो एक अलग चीज़ है जो हल्के स्काई ब्लू में आपको दिख रही है। दोस्तों आगे चलते हैं। अब स्कैफोल्डिंग देखिए, बहुत अच्छा उदाहरण दिया गया है। Structure build next to a wall, जैसे आप द-, अ, कोई पेंटिंग कर रहा है, कोई वर्कर है या कोई दल, अ, दीवार बना रहा है, तो वहाँ पे वो क्या करता है, एक मचान बना लेता है लकड़ी का।
और वो दीवार बना लेता है, पेंटिंग कर लेता है, प्लास्टर कर लेता है, उसके बाद उसको हटा देता है। तो वही एक स्कैफोल्डिंग है, एक टेम्परेरी, टेम्पोरेरी रिलीफ है स्कैफोल्डिंग। टीचर ने क्या किया, एक टेम्पोरेरी रिलीफ बच्चे को दिया, बच्चा सीख गया, बस उसके बाद उसने सपोर्ट हटा लिया। सपोर्ट हटाना यही चीज़ स्कैफोल्डिंग है। तो दोस्तों और आगे आते हैं। तो दोस्तों आपका ये सिद्धांत इस समय फिनिश होता है, आगे आपका सिद्धांत नहीं है। आपने इसे ध्यान से सुना और अगर आपको ये चैनल अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। This is Ajay Dubey signing off.